बहुत अच्छे, बिल्कुल। अ से अनानस, अ से अनानस, बहुत अच्छे। इसके बाद दूसरा यानी तीसरा चित्र। अब देखिए ची-, तीसरा चित्र किसका है? वेरी गुड। अब ये कौन से वाले ई से इमली होता है बेटा? Very good, excellent, you are champion. So अब आप लिख के मुझे दिखाइए छोटा ई कैसे लिखते हैं बेटा? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। यानी छोटा ई से हम लिखते हैं इमली। बहुत अच्छे। अब आप मुझे बताइए छोटा ई से इमली होता है, छोटा ई से और क्या हो सकता है? और कौन सा? यस बेटा, वेरी गुड, वेरी गुड। हमारे संचयन तो एकदम चैंपियन हो गया है, बहुत अच्छे। चलिए अब हम इसके नीचे वाले चित्र पर आते हैं, ठीक है। ये क्या है बेटा? बहुत अच्छे। अब आप जब गदा बोल रहे हैं तो पहला अक्षर कौन सा बोल रहे हैं? कौन सी ध्वनि आ रही है? ग। बहुत अच्छे। अब आप लिख दीजिए ग। चलिए, ग से गदा। संचयन ने मुझे बता दिया ग से गदा। बहुत अच्छे, वेरी गुड, बहुत अच्छे। अब संचयन आप मुझे बताइए ग से और कौन सा शब्द बनता है? ग से गद, ग से गाय। बहुत अच्छे, ग से गाय। अब आप मुझे बताइए ये क्या है? उसके पास वाला चित्र क्या है बेटा? न-, अनारा, अनार। बहुत अच्छे। तो ये है अनार। तो हम फिर से क्या लिखेंगे? इसका पहला अक्षर क्या बन गया? वेरी गुड, इसका पहला अक्षर फिर से अ बन गया। तो अ से अनानस, अ से अनार। एक्सीलेंट, वाव, हमारे संचयन तो एकदम ब्रिलियंट हैं। उसके बाद कौन सा वाला चित्र है बेटा? देखिए उसके बाद वाला चित्र क्या है? हवाई जहाज नहीं, हवाई जहाज, हवाई जहाज, ठीक है। तो अब हम हवाई जहाज कहते हैं तो हमें ध्वनि कौन सी मिल रही है? पहला अक्षर क्या बन रहा है? क्या बन रहा है?
नहीं, पहला अक्षर बन रहा है no problem ma'am no problem ह, बहुत अच्छे बेटा, पहला अक्षर बन रहा है ह ह से हवाई जहाज़। तो आप मुझे ह लिख के दिखाइए कॉपी में। चलिए। देखते हैं हमारे संचायन कितना अच्छा ह लिखते हैं। वेरी गुड मुझे बहुत अच्छे से नज़र नहीं आ रहा। हाँ अब नज़र आ रहा है। Very good very good so यहाँ हो गया हमारा ह ह से हवाई जहाज़। अब उसके बाद वाला चित्र क्या बनता है? उसके बाद वाला चित्र क्या बनता है? एक तारा। अब एक तारा का पहला ध्वनि क्या है? ए। तो चलिए लिखते हैं। ए ए से एक तारा। वेरी गुड अब संचयन आप मुझे बताइए ए से और कौन सा शब्द बनता है? वेरी गुड एड़ी बनता है और? हम्म एक नয় एक। एक। वेरी गुड अब संचयन इसके पास वाले में चित्र में एक कीड़ा दिया गया है। इस कीड़े का नाम क्या है? खटमल। बहुत अच्छे। ये खटमल कहाँ रहता है? नहीं बेटा, ये खटमल पता है डर्टी डर्टी बेड्स पे रहता है, जिसे बेड बग कहते हैं। जो बिस्तर जो लोग कभी धूप में नहीं डालते, যারা রোদে বিছনা দেয় না, বিছনা পরিষ্কার রাখে না, হাইজিন মেনটেন করে না, সেই বিছনাতে না এরকম ছোট ছোট পোকা হয়। পোকাগুলো কি সুন্দর দেখতে না? সুন্দর দেখতে পোকাগুলো? চল পোকাগুলো সুন্দর দেখতে? তোমার হাসিটা বলছে তোমার খুব পছন্দ হয়েছে পোকাগুলোকে। একটা একটা আমি বাক্স করে তোমাকে দিয়ে আসব, গিফট করব, ঠিক আছে তো? তুমি পেট বানাবে, okay? No, it's bad, right? So we should try that these type of insects should not come to your house. তোমার এই বাড়িতে যেন এই পোকা কখনো না আসে। তুমি সব সময় বিছনা পরিষ্কার করে রাখবে, গুছিয়ে রাখবে, ঠিক আছে? মাকে হেল্প করবে বিছনাটাকে ক্লিন রাখতে, ওকে? আন্ডারস্টুড? ওকে? হ্যাঁ, আমি এই পোকাটা তো তোমাকে গিফট করতে পারবো না, কেননা এই পোকাটা তো আমার কাছে নেই, ওকে? তো আমি দেখি অন্য কিছু তোমাকে গিফট করব, ঠিক আছে তো? পোকার পোকার বদলে একটা ক্যাটারপিলার গিফট করবো, ঠিক আছে তো? ক্যাটারপিলার আমার কাছে অনেক আছে, তুমি নেবে?
Okay, come on, let's come back to our studies. So ये है खटमल। तो अब खटमल जब हम बोलते हैं तो पहला अक्षर क्या बोलते हैं बेटा? ख से। चलिए लिखते हैं ख। ख से खटमल। बहुत अच्छे, वेरी गुड। और उसके बाद वाला चित्र क्या है संचयन? घर। और घर का पहला अक्षर घ। बहुत अच्छे। तो चलिए लिखते हैं घ से घर। घ से घर। वेरी गुड, बहुत अच्छे। अब संचयन हम एक काम करते हैं, आप ये जो लास्ट के जो तीन चित्र हैं वो आप मम्मी से भी नहीं पूछेंगे और मैं भी आपको नहीं बताऊंगी। आप खुद उन चित्रों को पहचानिए और उनके पहले अक्षर लिख के मुझे बताइए। चलिए, your time starts. हाँ, last three, last three. Very good, very good. हाँ, आप लिख लीजिए, चम्मच लिख लीजिए। वेरी गुड, दिखाइए दिखाइए दिखाइए। Wow, excellent, Sunshine is excellent. चलो उसके बाद वाला क्या है बेटा, उसको भी आप खुद से लिखिए। चलिए, वाओ, राइट, it's टमाटर। ट से टमाटर। अब ट लिखते कैसे हैं वो मुझे लिख के दिखाइए। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। उसके बाद वाला चित्र क्या है बेटा? वेरी गुड, ज से जहाज। तो आप लिख लीजिए ज कैसे लिखते हैं। वेरी नाइस बेटा, ये मुझे नजर नहीं आया, थोड़ा सा ऊपर कीजिए। हाँ, थोड़ा सा, हाँ हाँ हाँ, that will be better, that will be better.
Yes, very good. So Sanchayan, च से चम्मच, उसके बाद था ट से टमाटर और उसके बाद था ज से जहाज, जो तीनों आपने खुद किया, राइट? तो इसके लिए तो हमारे संचयन के लिए एक क्लैप बनता है। वेरी गुड, एक्सीलेंट। तो बेटा आप इसी तरह चित्रों के साथ पहले अक्षर का अभ्यास कीजिए और मैं हर रोज़ जैसे जैसा हो रहा है उसी तरह मैं आपको अपने वीडियोस भेजती रहूँगी। अब तो हम दो अक्षरों वाले शब्द भी सीख रहे हैं, तो आप वो शब्दों का अभ्यास कर रहे हैं ना, ठीक है? तो आप शब्दों का भी अच्छे से अभ्यास कीजिए ताकि केजी में जाके आपको मात्राओं का अभ्यास करने में कोई कठिनाई ना हो, ठीक है? तो अभी छोटे-छोटे शब्द हम सीखेंगे ताकि केजी में जाके हमें इन शब्दों को लिखने में कोई भी कठिनाई ना हो, ठीक है? तो चलिए अब बाय बाय। अच्छे रहना, खुश रहना, मम्मी को परेशान मत करना और एकदम गुड बॉय बन के रहना, ठीक है? लेकिन बहुत सारा खेलना भी, ठीक है? आपको खेलना पसंद है ना? हाँ, बहुत सारा खेलना है, लेकिन रोज़ पढ़ाई भी करनी है मम्मी के पास, ठीक है? मम्मी जब आपको पढ़ने को कहे ना तो आप अच्छे बेटे की तरह पढ़ लेना, उसके बाद आप खेलना, ठीक है? Okay, bye bye.